So hello guys and welcome back with another review video Recently launch किये जाने मौला model Hero Glamour X-Tax 125 को लोग काफी पसंद कर रहा है लेकिन क्यों और क्या क्या एडवांस फिचर से इस में लगाया है इस नया 125 CC model पे उसी के बारे में मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो अफलोट किया था मेरे चैनल पे और मेरे कुछ भीवर्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि Hero X-Tax की black color जो है और this variant का एक review करने के लिए तो आज Hero X-Tax black color में जो जो changes हुआ है उसके बारे में जारेंगे इसी वीडियो पे तो चलिए देख लेते क्या-क्या नया changes क्या-क्या नया features लगाया इस Hero X-Tax पे उससे पहले दोस्तों मेरा चैनल इंडियान आइडेंटिटी को प्री सब्सक्राइब करके रखना ऐसी बाइक और स्कूटर का review पाने के लिए आपके सामगे तो सबसे first point में बात करते है बाइक का कलर अप्सन, Glamour X-Tax आपको सेरफ और स्रिप दो ही कलर अप्सन वे अभी तक सोरूम पे available मिल जाएगा जो है Glossy Black और Matte Axis Gray एक्चा कलर है आप देखी सकते हो जो changes किया है Hero ने totally इसका graphics के उपर किया है इसका जो आप 3D लोगों देख रहे हो ये Dwilt on 3D लोगों के स साथ-साथ आपको ये market के देखनी को मिलेगा और आने वाले कुछी दिनों में और एक color इसका नए addition हो जाएगा जो है matte finish में gray red color वो भी काफी अच्छा color रहने वाला है जोस्ते अब अगर Glamour X-Tax की headlight assembly पे notice करेंगे तो आपको काफी changes देखनी को मिलेगा 3D लोगों के साथ LED position lamp काफी aggressive looking में आपको देखनी को मिलेगा ये position lamp से bike की key on करने से DRL की तरह glow करता है और fall looking को काफी enhancement करता है और head lamp भी आपको LED देखनी को मिल जाता है जो सभी Glamour US का जो complaint था below average night visibility की तो अभी वो पूरा का पूरा खतम हो गिया है इस Glamour X-Tax में इसमें LED lamp का head lamp का use के एक company न notice करेंगे उसमें आपको ज्यादा changes देखने को नहीं मिलेगा उसमें भी OE normal bulb का use company ने किया है white color का transfer and reflector lens का use इसमें किया है जो काफी अच्छा brighter है night के time पे काफी आच्छा visibility ये 4-4 indicator lamp आपको provide कर देगा बाइक के rare view अगर आप देखेंगे तो आपको rare view में जो tail lamp लगाया गय वो normal signature pattern का tail lamp जो बरकरार रखा है company ने काफी brighter है break दबने से इसका जो brightness से और भी बढ़ जाता है काफी impressive looking के साथ ये H pattern का signature lamp आपको देखने को मिलेगा और rare view भी काफी impressive आपको glamour extract में देखने को मिलेगा इसका meter panel 125 सेग्मेंट पे पहली बार ऐसा instrument caster का यूज हुआ है fully elicit instrument caster bike को काफी premium फिल देता है और इस bike को और भी unique बनाता है इस meter panel का जो features है वो सारी features जो है gear position आपको पहली बर तो देखने को मिलेगा RPM का indication इस meter panel पे आपको देखने को मिलेगा eco mood आपको देखने को मिलेगा जो throttle के लिए बहुत ही अच्छा है आपका जो fuel efficiency उसको increase करेगा size stand का आपको safety मिल जाएगा अगर size stand आपका उठाने गिरा है तो bike start नहीं कर पाऊगा आप start नहीं होगा यह बहुत ही अच्छा safety features देखे करेगा अगर आपका phone आएगा आपका SMS आएगा तो भी इस meter panel पे आपको सो कर जागा यह सबसे इस meter का खातियाद है इसलिए दोस्तों इस meter panel को मुझे बहुत ही पसंद आया आपको यह meter panel कैसे लगए यह नीचे मुझे comment section पे जरूर बोला इस new model पे जो key control लगाया गया है उस इसी के साथ-साथ i3 sensor का switch भी एक optional देखने को मिल जाता है हमको इस glamour extract की key control में new hero extract 125 में और एक नया एडिशन जो hero motocop ने किया है वो काफी अच्छा होए integrated USB port का system देखे रखा है headlight assembly के ठीक side में जो आपके लिए बहुत ही helpful बहुत ही मायने रखेगा in future आप अगर आपका चा suspension डाय 30 mm का suspension देखने को मिलेगा जिसका travel भी काफी अच्छा है खराब road के लिए अच्छा riding आपको मिल जाएगा और अगर आप रेयर में देखेंगे तो 5 step adjustable hydraulic sock absorbs देखे रखा है company ने जो आप आपके हिसाब से adjust भी कर सकते हो और काफी premium quality का suspension आपको front में और रेयर में देखने diameter बाला disc brake आपको सामने देखने को मिलेगा front में और अगर आप drum brake purchase करते हैं तो 130 mm diameter बाला drum brake आपको मिल जाएगा IBA system यहने की integrated braking system के साथ इसको install किया है company में जो और रेयर में कम भी braking system के साथ काम करेगा safety features में काफी अच्छा आपको performance दे देगा यह glamour extent bike की wheel और tire की बात करें तो इस bike पे आपको street design L.A. wheel देखने को मिलता है stickering किया हुआ है जिसमें आपको glamour sticker देखने को मिलेगा काफी अच्छा looking provide कर रहा है और front में 80 by 188 का tubeless tire आपको देखने को मिलेगा इसी point पे आप अगर देखेंगे इसका rear पे तो 100 by 88 अठरेंजी का bandit tubeless tire आपको देखने को मिलेगा और 1223 mm का wheel base के साथ-साथ 1A team का ground strength जो ruler area के लिए city रेक लिए काफी अच्छा ground strength आपको देखने को मिली जाएगा इस glamour extent बाइक की engine power performance and technology इसके बारे में आपको बताओ तो ये engine auto seal technology के साथ आता है और इसमें एक sense का 13 smart sensor लगाया गया है जैसे की auto sensor, i3 sensor, back angle sensor ऐसी 13 smart sensor का usage में किया है जो काफी अच्छा performance आपको in future देदेगा और इस engine का displacement है वो 124.7cc का displacement का engine है एर कूर फोस्टो की engine है इसका bore stroke 52.4 mm बोर का साइज है और 57.8 mm इसका stroke का साइज है काफी अच्छा है compression ratio भी 9.9 is to 1 compression ratio है और इसका maximum power 10.7 और 7500 rpm का maximum power आपको देखने को मिलता है और उसी के साथ 10.6 Nm और 6000 rpm का torque ये engine produce कर सकता है इसका throttle भी आपको काफी अच्छा मिल जाएगा fully fuel injection system में काम करता है इसके वैसे जो fuel का efficiency है mileage है उसमें काफी improvement हमको देखने को मिलेगा ये 55-58 का average आपको मिल जाएगा आराम से आपके riding के हिसाब है बाइक की transmission and frame की बारे में अगर आपको बताओ तो इस बाइक को पुरा का पुरा diamond frame की उपर company ने SMB लगिया है जिसका longevity काफी अच्छा है और इस बाइक पे 5 manual gear के साथ 5 years की engine का brand warranty भी hero provide करता है ये सबसे बड़ी बात जो है मुझे अच्छा लगदा है hero motor को बाइक का engine का sound है काफी impressive है दोस्तों क्योंकि इसका जो exhaust है उसमें catalytic converter का use company ने किया है जो environment के लिए भी बहुत ही अच्छा है और बाइक का sound है उसमें भी improvement ला रहा है आप देख सकतो ये catalytic converter है और काफी premium quality का exhaust का installation किया है hero motor को काफी अच्छा impressive looking के साथ साथ इस muscular fuel tank का fuel tank capacity 10 liters की है और ये A5 होने की वैसे आपको 2-3 liter का petrol हर बक्त maintain करना पड़ेगा बाइक की sitting comfort आपको काफी अच्छा मिल जाएगा इसका जो seat का material बनाया गया हो soft quality का material का huge company ने किया है और PNP भी आपको rear grab rail देगने को मिलता है जो की premium quality का सारे guard भी आपको इसमें installation किया हुए company के तरफ से मिल जाता है शेर पर से आपको engine guard as a accessories आपको purchase करके इसमें installation करना पड़ेगा Glamour X-Tex की weight and dimension की बात करें तो यह 122-123 kg के आसपास आपको देगने को मिलेगा 2051 mm का length आपको देगने को मिलेगा 722-743 का width आपको देगने को मिलेगा इसका जो overall height है वो 1074 mm का है और इसका seat height है वो 798 mm का है जो की एकदम काखी standard seat height है आपका height है 5 feet या 5.5 feet भी है तो भी आप आराम से इस bike को control कर सका है मैं तुद जब इस bike को ride कर रहा था मुझे अच्छा खासा experience रहा है और इसका इंजिन का sound है और riding comfort ने से काफे भेतर लगा मुझे आप आपका ride में क्या है वो मुझे comment section पे जरूर बोला और आपको यह review कैसा लगा है आपका ride क्या है इस grammar extract के बारे हो और अगर अब मेरे चैनल पर ने हो तो please मेरे चैनल इंडियान आइडेंटिटी को subscribe करने के साथ वीडियो को like और से जरूर करना